नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अंशुमान है और आज हम फिर से एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आए हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि आज का जो वीडियो है वो उत्तर प्रदेश बोर्ड के क्लास नाइन की इंग्लिश रीडर बुक का जो पहला चैप्टर है टॉम सायर, उसके बारे में है। दोस्तों, आपको एक चीज़ याद दिला देते हैं, जो पिछला वीडियो हमने बनाया था टॉम सायर के समरी का, वहाँ पे हमने इसके समरी के बारे में पूरा डिटेल्स में बताया था। तो आज हम समय बर्बाद न करते हुए इस वीडियो में डायरेक्ट लेसन्स के लेसन्स पे आते हैं। ठीक है दोस्तों, एक चीज़ और आपको बता दें, जब भी आप लेसन को पढ़ने के लिए बैठें तो अपने पास बुक ज़रूर रख लें और एक पेंसिल। देखिए, इसमें कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो आपको टफ लगेंगे इंग्लिश से हिंदी ट्रांसलेट में, तो उन शब्दों को जब हम बताएंगे तो आप उन्हें हिंदी में लिख लेंगे पेंसिल से। देखिए, पेंसिल से इसलिए कभी को कभी गलत लिख जाता है तो उसे मिटाने में अगर पेन हम यूज करेंगे तो क्या होता है, वो गलत जैसे होगा तो वहाँ पे बहुत स्पॉट्स हो जाएंगे जब आप उसे मिटाएंगे काटेंगे। तो इसलिए पेंसिल बेटर होता है वहाँ पे, क्योंकि हमारे पास इरेजर होता है, उससे हम तुरंत जो है मिटा देते हैं। ठीक है, तो हम Lesson पे आते हैं। देखिए, आपको दोस्तों एक चीज़ और हमने बताया था कि जो टॉम सायर Lesson है, पहला चैप्टर टॉम सायर, इसको मार्क ट्वेन ने लिखा था। आपसे एक रिक्वेस्ट हमने किया था कि आप इस Lessons का नाम और राइटर का नाम आप शुरुआत से ही याद करते चलेंगे। इससे ये बेनिफिट रहेगा कि जब आगे अभी आप जब हम एक्सरसाइज कराएंगे तो एक्सरसाइज में Lessons का नाम और राइटर्स का नाम तो ज़रूर पूछा जाएगा, तो उसके लिए आप पहले से ही तैयार रहेंगे। तो आपको पेज नहीं पलटना पड़ेगा कि आप पेज पलट के देखें उसका Lesson का राइटर कौन है, Lesson का नाम क्या है। ठीक है, तो दोस्तों शुरू करते हैं। टॉम सायर, राइटर मार्क ट्वेन। देखिए, कहानी यहाँ पे जो स्टार्ट होती है, जो Lesson स्टार्ट होता है, Lesson ये स्टार्ट होता है कि टॉम यहीं कहीं खो जाता है और उसे आंट पाली ढूंढ रही होती है। तो आंट पाली उसे आवाज़ देती है, Tom no answer, Tom no answer. आपको टॉम के बारे में थोड़ा बता दें, जो टॉम सायर है ये बहुत शरारती बच्चा है और अभी बहुत छोटा है। अभी इसकी चल मतलब बचपन में ही इसकी माँ एक्सपायर हो गई थी, डेथ हो गई थी माँ की। तो इसे आंट पाली यानी इसकी मौसी पाली ने इसे गोद ले लिया था। तो ये मौसी पाली के पास ही रहता है, लेकिन बहुत शरारती होने के कारण मौसी पाली को इसकी बहुत चिंता रहती है। और हाँ, चालाक भी बहुत है, वो हम आगे आपको स्टोरी में बताएंगे कि कैसी कैसी चालाकियाँ उसने की। तो यहाँ पे आंट पाली उसे ढूंढ रही हैं, मौसी पाली उसको ढूंढ रही हैं। उन्होंने आवाज़ दिया, Tom no answer, Tom no answer. Tom का मतलब टॉम को बुला रही हैं, टॉम टॉम, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। उसके बाद फिर aunt Polly, where can he be, Aunt Polly asked herself.
वह कहाँ हो सकता है? आंट पाली ने अपने स्वयं में पूछा। हर सेल्फ का मतलब होता है स्वयं। He must be somewhere here. अब देखो यहाँ पे समवेयर का मतलब होता है यही कहीं, तो उसे यहीं कहीं होना चाहिए। आगे देखिए, she went to the door, looked out into the garden and then shouted again. अब क्या है, she went to the door, वह बाहर दरवाजे पे गई, looked out into the garden, और फिर उन्होंने बाहर बगीचे में देखा। अब यहाँ पे देखो, लुक्ड माने देखा, ठीक है, और इनटू द गार्डन यानी बाहर बगीचे में देखा, एंड then shouted again, और उसके बाद फिर वो शाउट माने यहाँ पे चिल्लाना होता है, लेकिन यहाँ पे जब हम यहाँ पढ़ेंगे तो यहाँ पे शाउट माने क्या होगा, आवाज़ देना। तो देन शाउटेड अगेन, फिर उसने दोबारा फिर से आवाज़ दिया, टॉम टॉम, नो आंसर, यानी फिर उन्होंने आवाज़ दिया टॉम टॉम, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। आगे देखते हैं, the old lady stood there thoughtfully. अब देखो स्टूड माने खड़ा होना होता है और थॉटफुली यानी कुछ सोच सोच रही है। तो the old lady stood there thoughtfully, बूढ़ी औरत वहाँ पे खड़ी कुछ सोच रही थी। Suddenly suddenly she heard a sound behind her, अचानक ही, सडनली माने अचानक, she heard a sound behind her, उसने अपने पीछे ही कुछ आवाज़ सुनी। अब देखो बिहाइंड माने पीछे और हियर्ड माने सुनना। She heard a sound, sound माने आवाज़, she heard a sound behind her, उसने अपने पीछे कुछ आवाज़ सुनी। शी टर्न राउंड क्विकली, वह तुरंत पीछे मुड़ी। There can there can Tom near the cupboard door, यहाँ पे there was Tom near the cupboard door, यहाँ पे कौन था, यहाँ टॉम जो है वो अलमारी के दरवाजे के पास खड़ा था। आगे देखते हैं, there was jam all around his mouth, अब जो जैम था वो उसके मुंह के चारों तरफ लगा हुआ था। आगे देखिए, what have you been doing, तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। Aunt Polly asked angrily, angrily मतलब नाराजगी से, आंट पॉली ने नाराजगी से पूछा। When Tom did not answer, जब टॉम कोई जवाब नहीं देता, जबकि टॉम वहाँ पे कोई जवाब नहीं देता है। शी वेंट ऑन, उसने बोलना जारी रखा। अब देखो वेंट माने गो माने जाना होता है, गो की सेकंड फॉर्म क्या है, वेंट होती है, लेकिन यहाँ पे वेंट का प्रयोग क्या होगा, वह उसने बोलना जारी रखा क्योंकि वो डांट रही थी ना टॉम को। You have been stealing the jam again, अब उसने क्या कहा, तुम यहाँ पे तुम जैम चुरा रहे थे। देखिए you have been stealing the jam again, तुम दोबारा जैम चुरा रहे थे। Don't tell me that you have not, मुझसे ये मत कहना कि तुमने ये नहीं किया है। Have not I told you, A hundred times to keep away from the cupboard. मैंने तुमसे सौ बार कहा है कि तुम इस तरह इस अलमारी से दूर रहा करो। Where is my stick? मेरी छड़ी कहाँ है? Aunt Polly took her stick and raised it high. Aunt Polly ने अपनी छड़ी अब क्या है, रेस्ट it high यानी हवा में ऊपर उठाया। She was about to strike Tom hard. अब देखिए फिर से, Aunt Polly took her stick, Aunt Polly ने अपनी छड़ी उठाई, ठीक है, टुक माने उठाना। Aunt Polly took her stick, Aunt Polly ने अपनी छड़ी उठाई and raised it at it raised it high और उसे ऊपर की ओर उठाया। She was about to strike Tom hard, वह टॉम को मारने ही वाली थी। स्ट्राइक माने मारना। Look behind you aunty shouted Tom. Tom ने क्या, टॉम चिल्लाया, अपने पीछे देखो मौसी, आप मौसी अपने पीछे देखो, टॉम चिल्लाया। Aunt Polly looked behind her, Aunt Polly ने पीछे देखा। This was Tom's chance, यह टॉम के लिए अच्छा समय था, यानी यह जो है टॉम का समय था। He rushed out of the house, वह घर के बाहर की ओर दौड़ा गया, दौड़ गया। रश्ड माने होता है दौड़ना, वह घर के बाहर दौड़ गया। He climbed over the fence, और दीवार को कूद गया। क्लाइंब माने कूद जाना, ओवर the fence, over यानी दीवार के ऊपर से, फेंस माने दीवार होती है। Soon he was far away, और जल्द ही वह दूर भाग गया। ठीक है, आगे शुरू होता है दूसरा यहाँ पे। Aunt Polly was angry, Aunt Polly जो नाराज़ थी, but she had to laugh, लेकिन वह अपनी हंसी नहीं रोक पाई। ठीक है, उसकी शरारत से आंट पॉली जो नाराज़ थी लेकिन वो अपनी हंसी नहीं रोक पाई। आगे बढ़ते हैं। He he is a bad boy, वह बहुत बुरा लड़का है। She said to herself, उसने आपस अपने स्वयं से कहा। ठीक है, हर सेल्फ मतलब स्वयं। बट I love him, लेकिन मैं उसे प्यार करती हूँ। He is my poor dead sister's boy, वह मेरी मृत बहन का लड़का है। And I must took took after him, और उस मुझ, उसके बाद मुझे उसका ख्याल रखना है, यानी उसकी देखभाल मुझे करनी है। I did not like to hit him but I have to, मैं मैं उसे दंड देना, यानी I did not like to hit him, मैं उसे मारना नहीं चाहती, बट I have to, लेकिन मुझे ऐसा करना पड़ता है। If I don't if I don't punish him, यदि मैं उसे दंड नहीं दूंगी, ठीक है, यदि मैं उसे दंड नहीं देती हूँ, he will grow up lazy and wicked, यानी वो क्या हो जाएगा, बहुत शरारती और दुष्ट हो जाएगा।
यस, देखो यहाँ पे लेजी माने होता है सुस्त, तो वह क्या हो जाएगा, वह बहुत आलसी और दुष्ट हो जाएगा। विक्ड माने क्या होता है, दुष्ट होता है। Yes I must be strict, ठीक है, हाँ मुझे स्ट्रिक्ट माने क्या होता है, सख्त, हाँ मुझे सख्त होना चाहिए। आंट पाली साइड, आंट पाली ने सुमन में सोचा। I will have to punish him for stealing the jam, मुझे उसे जैम चुराने के लिए दंड देना चाहिए, यानी जैम चुराने, जो उसने जैम चुराया था उसके लिए उस आंट पाली ने सोचा कि मुझे इसको दंड देना चाहिए। बट how, लेकिन कैसे। I know tomorrow is Saturday, मुझे पता है कि कल सैटरडे यानी शनिवार है। And there is no school on Saturdays, और यहाँ पे शनिवार को स्कूल नहीं होता है। The boys have a holiday, और बच्चों की छुट्टियाँ होती हैं, ठीक है। But I will make Tom work that will punish him. तो ये क्या होगा, अब वहाँ पे आंट पाली ने सोचा कि कल जो है वो क्या है, कल सैटरडे है और कल स्कूल जो है, स्कूल में छुट्टियाँ हैं, स्कूल बंद रहेगा और बच्चों की भी क्या छुट्टियाँ होती हैं, ठीक है, कल जो है बच्चों की भी छुट्टियाँ रहेंगी। तो अब उन्होंने अब निश्चय किया कि I will make Tom work, और मैं, मुझे टॉम को काम देना चाहिए। That will punish him, यही उसका दंड होगा, ठीक है। आगे देखिए, the next day was Sunday, Saturday, जो अगला दिन था वो क्या था, अगला दिन शनिवार था। The school was shut, school बंद थे। All the boys in the villages were free, और जो गांव के सभी बच्चे थे वो, गांव में रहने वाले सभी जो बच्चे थे वो क्या है, वो आज़ाद थे। It was a beautiful day, या बहुत सुंदर दिन था। The sun was shining and the birds were singing, सूरज चमक रहा था और चिड़िया गीत गा रही थी। The trees and flowers looked so fresh and lovely, और जो पेड़ थे, पेड़ और जो पौधे थे वो बहुत ताज़े और सुंदर दिख रहे थे। Tom of course wanted to go for swimming, all the other boys were going. Tom भी, टॉम ने भी क्या, जो छुट्टियां थी ना, तो टॉम ने भी सोचा, Tom of course wanted to go for swimming, Tom भी तैरने के लिए, स्विमिंग माने तैरना होता है, वांटेड माने चाहता था, तो टॉम भी तैरने के लिए जाने के लिए सोच रहा था। All the other boys were going, जहाँ पे अन्य बच्चे भी जा रहे थे। आगे देखिए, Tom came sadly out of the house. अब क्या है, टॉम जो है अपने घर से सैडली यानी उदास निकल रहा था। अब जो तीसरा पॉइंट है, अब यहाँ पे स्टार्ट होती है दूसरी एक अलग कहानी स्टार्ट होती है। अभी तक तो उसने तैरने जाने का प्लान बनाया था, आगे देखो क्या होता है। Tom came sadly out of the house, Tom दुखी मन से घर के बाहर निकलता है।
In one hand he held a long brush और एक हाथ में वो बड़ा सा ब्रश पकड़े हुए है। In the other he carried a bucket which was full of white wash और उसके बाद एक हाथ में तो उसने ब्रश पकड़ा हुआ और एक हाथ में इन द अदर हैंड और अगले जो हाथ में ही कैरिड अ बकेट यानी उन्होंने एक बाल्टी पकड़ी है which was full of white wash जो कि सफ़ेद रंग से वो भरी हुई थी। अब देखो his aunt was making him white wash the fence उसकी आंटी यानी उसकी जो मौसी हैं, उसकी मौसी ने उन्हें क्या कहा है कि जो जो दीवार है फेंस माने दीवार होती है, दीवार को वाइट वाश करो, यानी सफ़ेद रंग से पुताई करो। आगे, Tom looked sadly at the fence Tom दुखी मन से दीवार की तरफ़ देखता है। How high it is यह कितना ऊँचा है। हाई माने ऊँचा। How long it is या कितना लंबा है। ही थॉट उसने सोचा। Indeed the height of the fence was nine feet और लगभग उस दीवार की जो ऊंचाई थी वो कितनी थी? नौ फीट थी। And its and its length was thirty yard और उसकी जो लंबाई थी वो तेरह गज थी। आगे देखते हैं। Tom put his brush into the white wash Tom ने जो सफ़ेद जो सफ़ेद बाल्टी में जो भरा हुआ था, सफ़ेद रंग का, सफ़ेद कलर तो उसमें क्या उस ब्रश को डुबोया। He drew it slowly across the fence और उसने क्या किया, दीवार पे धीरे से एक बार ब्रश को चलाया। It made a very small white mark और उसने क्या बहुत सा छोटा सा सफ़ेद का, यानी जब उसने दीवार पे वो ब्रश चलाया तो उस पर बहुत छोटा सा, दीवार पे बहुत छोटा सा मार्क हुआ, सफ़ेद मार्क हुआ, ठीक है? यानी सफ़ेद रंग जो उसने चलाया तो बहुत छोटा सा सफ़ेद मार्क हुआ। टॉम ट्राइड अगेन, टॉम ने दोबारा प्रयास किया। Another very small white mark, और अगला फिर से बहुत छोटा सा सफ़ेद रंग का जो मार्क हुआ, निशान बना। Tom sat down and sighed heavily. अब टॉम क्या, टॉम जो है जब उसने देखा कि ज़्यादा बढ़िया नहीं हो रहा है तो टॉम क्या, टॉम सेट डाउन, टॉम नीचे बैठ गया। साइड हैवली और कुछ हैवली मन तो होता है भारी मन से कुछ सोचने लगा। He took out all the things that he had in his pocket. उसने अपनी जेब में जो भी चीज़ें थी उन सारी चीज़ों को टुक आउट, उन्हें बाहर निकाला। ऑल द थिंग्स यानी सभी चीज़ें, that he had in his pocket जो उसने अपने जेब में रखी थी, ठीक है। आगे ही हैड सम मार्बल्स, उसके पास कुछ कुछ पत्थर थे, ठीक है। मार्बल तो संग संगमरमर पत्थर होता है। ही हैड सम मार्बल्स, उसके पास कुछ पत्थर थे। Some pieces of string and two or three broken toys, उस और उसके पास क्या है, दो या तीन जो है वो टूटे हुए खिलौने थे। No one will whitewash the fence for this he thought, यानी वहाँ पे उस दीवार को नो वन will यानी यहाँ पे कोई नहीं होगा वो white wash the fence.
For this he thought.